सावन का महिना कल से सुरू होने जा रहा है वहीं सावन के पहले दिन भगतों के लिए कानपुर में सुब़े चार वजे से कपाट खुल जाएंगे आपको बता दे कि सभी सिवालों में तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है वहीं सुरच्छा के भी कड़े बंदों बस भी किये गए हैं इस बार भगत अपने भगवान का जलवशे कर उन्हें चू सकेंगे आपको बता दे कि कोविट के चलते शिवलिंग को इस पर्स करना बीते साल भी प्रतिबंधित था सभी सिवालों में पट सुबद चार वजे मंगला आर्ती के बाद खोल दिये जाएंगे इसके बाद पूरा दीन भगत दर्सन कर सकेंगे वई दोपहर आर्तीवा भोग के लिए जरूर कुछ देर तक पट बंद रहेंगे इसके बाद भगत रात के दस बजे तक बाबा के दर्सन कर सकेंगे वई गंगा घाटों को भी पूर्ण रूप से सजाया जा रहा है आपको बता दे कि परमट मंदिर में शावन में रोजाना लाखो भगत आते हैं इस बार मंदिर में आने और जाने के लिए अलग-अलग रास्ते हो सकते हैं हाला कि अभी इस पर पूलिस प्रसासन विचार कर रही है वही मंदिर में CRPF और पूलिस के जवान तयनाद रहेंगे CCTV कैमरों के साथ कंट्रोल रूम भी बनाया गया है आपको बता दे आनेंदेश्वर मंदिर, शिद्धनात मंदिर, बलखंडेश्वर मंदिर, जगेश्वर मंदिर, खेरेश्वर मंदिर में हजारों की संधामिज रधालू दर्सन के लिए पहुचते हैं Bureau Report, IPN